नमस्कार, मैं हूं Praveen gautam. दोस्तों, kangana ranaut कई बार राहुल गांधी को मजाक उड़ाते हुए पप्पू कहती हैं, विक्रमादित्य सिंह को पप्पू कहती हैं, लेकिन खुद कंगना की कैसी इमेज बन गई है कि आज देश के वरिष्ठ पत्रकार, आम पब्लिक ये कहने को मजबूर है कि kangana ranaut अगर ऐसे ही बोलती रही तो हरियाणा में बीजेपी का सफाया हो जाएगा। देश के वरिष्ठ पत्रकार कंगना के ताजा बयान को लेकर क्या कहते हैं, पूरी कहानी आपको बताते हैं। पहले बात करते हैं कि कंगना ने क्या ऐसा बयान दिया है जो बीजेपी को बैकफायर कर सकता है। कंगना का बयान सुनकर pm modi और जेपी नड्डा हाथ जोड़ सकते हैं कि मैडम कृपया चुप रह जाओ, आपके बयान बीजेपी को नुकसान पहुंचा रहे हैं, क्या आप हरियाणा में हमारी लुटिया डुबोकर मानेंगी? कंगना ने क्या बयान दिया? कंगना ने कहा कि तीन जो कानून थे किसानों के लिए वो वापस आने चाहिए, जो मोदी सरकार ने वापस ले लिए थे उनको दोबारा से लागू किया जाना चाहिए। ये कंगना का कहना है। कंगना का कहना है कि वो जो कानून थे वो किसानों के पक्ष में थे। अब pm modi ने यह कहते हुए बिल वापस लिए थे कि मेरी तपस्या में कोई कमी रह गई कि देश के किसानों को समझाने में मैं नाकाम रहा।
मैं आज देशवासियों से क्षमा मांगते हुए सच्चे मन से और पवित्र हृदय से कहना चाहता हूं कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी, जिसके कारण दिए के प्रकाश जैसा सत्य कुछ किसान भाइयों को हम समझा नहीं पाए। आज मैं आपको, पूरे देश को ये बताने आया हूं कि हमने तीन कृषि कानूनों को वापस लेने का, रिपील करने का निर्णय लिया है।
तो हरियाणा पंजाब में नुकसान देखते हुए pm modi ने कानून वापस लिए थे। अब हरियाणा में चुनाव चल रहे हैं और कंगना उल्टी गंगा बहा रही हैं। कंगना ने ऐसा मूर्खतापूर्ण बयान दिया है जिसे लेकर पब्लिक मजाक उड़ा रही है कि इतनी बुद्धि नहीं है कि अपनी पार्टी को नुकसान पहुंचा रही हैं, ऊल जलूल बयानबाजी से एक तरह से कांग्रेस का प्रचार कर रही हैं, क्योंकि कांग्रेस ने इस मुद्दे को बड़ा हथियार बना दिया है कि देखिए बीजेपी की किसानों के लिए क्या मानसिकता है। सुप्रिया श्रीनेत इस पूरे मुद्दे पर क्या कहती हैं? सुप्रिया श्रीनेत कहती है कि तीनों किसान कानून वापस लाए जाने चाहिए। ये kangana ranaut ने बयान दिया है। जिन तीन काले किसान विरोधी कानूनों की मुखालफत करते 750 से ज्यादा किसान शहीद हो गए, उनको दोबारा से लाने की कोशिश की जा रही है। हम ऐसा कभी नहीं होने देंगे। सबसे पहला जवाब हरियाणा देगा। तो सुप्रिया श्रीनेत कहती है कि कंगना के बयान का जवाब हरियाणा देगा। वहीं इस पूरे मसले पर पवन खेड़ा क्या कहते हैं? पवन खेड़ा कहते हैं कि यह है भाजपा की असली सोच, किसानों को कितनी बार धोखा दोगे दोगले लोगों। तो ये पवन खेड़ा पूरी बीजेपी पर सवाल उठा देते हैं। हालांकि बीजेपी की तरफ से बयान आ सकता है, जेपी नड्डा बीजेपी के दूसरे नेता कह सकते हैं कि देखिए ये कंगना का व्यक्तिगत बयान है, बीजेपी का उससे कोई वास्ता नहीं है।
एक बार बाकायदा कंगना के बयान को लेकर बीजेपी को प्रेस नोट जारी करना पड़ा था और यह भी बताया गया था कि कंगना को कहा गया है कि आगे सोच समझ कर बोलें, लेकिन कंगना लगातार ऐसे बयान दे रही है जो बीजेपी को बैकफायर कर रहे हैं। और कंगना के ऐसे बयानों को लेकर हरियाणा चुनाव में क्या असर पड़ने वाला है, वरिष्ठ पत्रकार Deepak Sharma क्या कहते हैं इस पूरे मुद्दे पर। हरियाणा में बीजेपी के लिए पहले ही कई मुश्किलें हैं और आज kangana ranaut ने बाकी कसर पूरी कर दी। कंगना ने कहा कि किसानों के काले कानून फिर लागू होने चाहिए। इस बयान पर किसान भड़के हुए हैं। बीजेपी नेताओं को समझ नहीं कि कंगना का काउंटर कैसे करें, तो बीजेपी नेता भी कंफ्यूज हो गए हैं कि आखिरकार कंगना की मूर्खता पर पार्टी को डिफेंड कैसे किया जाए। बड़ी मेहनत से चुनाव को ट्रैक पर लाने की कोशिश की जाती है और उसके बाद कंगना ऐसा कुछ बोल जाती है कि बीजेपी सफाई देती रह जाती है। कंगना के ऐसे बयानों को लेकर Ashok Kumar Pandey क्या कहते हैं? Ashok Kumar Pandey कहते हैं कि कंगना बीजेपी से मेरी फिल्म रिलीज नहीं होने दोगे तो चुनाव में ऐसे ही नुकसान पहुंचाऊंगी। तो Ashok Kumar Pandey कटाक्ष करते हुए कहते हैं कि शायद कंगना इसलिए ऐसे बयान दे रही हैं क्योंकि इनकी फिल्म को रोका गया है। तो एक तरह से बीजेपी और मोदी सरकार से बदला ले रही हैं, क्योंकि फिल्म के वकील ने, जी स्टूडियो के वकील ने, जो कि को प्रोड्यूसर है कंगना की फिल्म का, उनके वकील ने कोर्ट में इस बात का खुलासा किया था कि बीजेपी के नुकसान को देखते हुए, हरियाणा चुनाव को देखते हुए उनकी फिल्म रोकी जा रही है। ऐसे में पब्लिक और बुद्धिजीवी कटाक्ष कर रहे हैं कि क्या कंगना ऐसे बयान देकर जानबूझकर बीजेपी को मुसीबत में डाल रही हैं या फिर कंगना के पास दिमाग ही इतना है। आप इस पूरे मसले पर क्या सोचते हैं? कंगना जिस तरह के बयान दे रही हैं, क्या बीजेपी को ही नुकसान पहुंचा रहे हैं और क्या कंगना को एक बार फिर फटकार लग सकती है? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के ऑप्शन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।